अस्सलामुअलैकुम। मैं घर में सबकी लाडली थी। अम्मी अब्बू का प्यार था, बहन भाइयों की मोहब्बत थी। हर वक्त मुस्कुराते रहना, हंसना खेलना, अपनी दुनिया में मस्त रहती। खाने में जो चीज़ पसंद ना होती वो कभी ना खाती। मुझे सब्ज़ी में टिंडे और बैंगन से एलर्जी है, चाहे कुछ भी हो जाता मैं ये तीन चीज़ें कभी ना खाती। मेरी वजह से ये तीनों चीज़ें कभी हमारे घर में नहीं पकाई जाती थी। मेरे अब्बू को टिंडे बहुत पसंद थे, लेकिन मेरी वजह से वो भी ना खाते थे। वक्त के साथ साथ हम बड़े होते गए। मैंने दीन की तालीम हासिल की और कुरान की हाफिज़ा बनी। बेटियों को आखिर एक दिन बाबुल का घोंसला छोड़ना पड़ता है। मेरी माँ मुझे घर बसाना सिखाया करती, खाना बनाना सिखाती, सब्र करना सिखाती। माँ हम दोनों बहनों को बहुत समझाती थी। कभी कभी माँ मुझे समझाते हुए रोने लगती, आंखों में आंसू आ जाते। पूछने पर कहती, मेरी बच्चियों पता नहीं कहाँ कहाँ धक्के खाने हैं तुमने, पता नहीं अल्लाह ने तुम्हारे नसीब कैसे लिखे हैं। माँ उदास हो जाती। मैं थोड़ी सी मोटी थी। अक्सर भाई कहा करते थे, अम्मी इसको कहो खाना कम खाया करें, देखो कितनी मोटी हो गई है। माँ उदासी से कहती, हो जाएगी ठीक जब यहाँ से जाएगी। मैंने सोच लिया था अपने शोहर को कभी किसी शिकायत का मौका ना दूंगी, सबको अपना समझूंगी और घर बसाऊंगी। एक दिन हमारे मोहल्ले की एक आंटी आई, इसने मुझे देख लिया। आंटी ने अपने भतीजे का रिश्ता भेज दिया। लड़का सैलून पर काम करता था। अम्मी अब्बू ने लड़का पसंद किया और मंगनी हो गई। शादी छः माह के बाद थी। वो लड़का मुझसे बात करने लगा। मैं कुरान की हाफिज़ा थी, मुझे अच्छा नहीं लगता था यूं बात करना। कुछ रस्म दुनिया भी था, इनकार नहीं कर सकती थी। वो मुझसे मोहब्बत के कोल करार करता, बड़ी बड़ी बातें करता। मैं भी बहुत खुश होती थी। मैं खुदा का शुक्र अदा करती थी कि मुझे इतना अच्छा हमसफ़र मिला। छः महीने गुजरे, शादी हो गई। शादी के तीन दिन, सिर्फ तीन दिन अच्छे गुजरे थे। खुदा जाने क्यों सब बदलने लगे, सबके चेहरों से नकाब हटने लगे। एक रात शोहर घर से आया। मैंने पूछा, आप आज लेट क्यों हो गए? मेरे शोहर ने मेरे मुंह पर थप्पड़ मार दिया, गाली देकर बोला, तुम कौन होती हो पूछने वाली? मैं लेट हो जाऊं या जल्दी, वो मेरी अपनी मर्जी है। अभी शादी को बीस दिन गुजरे थे। मैं इसके रवैये से बहुत हैरान हो रही थी, लेकिन ये सोचकर चुप हो गई कि मियाँ बीवी में छोटी मोटी बातें होती रहती हैं। मेरी एक ननंद थी जो शादीशुदा थी, वो हर दूसरे दिन हमारे घर आ जाती। दो बच्चे भी थे इसके। मेरा सारा दिन इसकी खिदमत करने में गुजर जाता। मैं मोटी तो बचपन से थी। सास और ननंद कहने लगी, खा खा कर कितनी मोटी हो गई हो तुम, थोड़ा कम खाया करो, मेरे बेटे को मोटी लड़कियां पसंद नहीं। बस फिर मेरी रोटी पर पाबंदी लगा दी गई। सुबह चाय का एक कप दिया जाता, चाय मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, लेकिन मजबूरी में पीनी पड़ती। दोपहर में खाना नहीं देते थे, रात को सिर्फ एक रोटी। मुझे बहुत भूख लगती। सास और ननद खाना फ्रिज में रखकर लॉक कर देते। मैं भूख से तड़पती रहती, लेकिन मुझे खाना ना देते। अम्मी के वो अल्फाज याद आते तो दिल फट जाता, जब कहा करती थी, मेरी बच्चियों, पता नहीं तुमने क्या क्या दुख देखने हैं, पता नहीं अल्लाह ताला ने तुम्हारे नसीब में क्या लिखा है। मैंने शोहर को बताया, मुझसे भूखा नहीं रहा जाता, मुझे खाना दो। भूख से मेरी हालत बुरी हो रही थी। इसने मुझे कहा, देखो तुम पहले भी इतनी मोटी हो, पहले अपना वज़न कम करो, बस यही खाना मिलेगा। यहाँ रहना है तो रहो, वरना अपने माँ बाप के घर जाओ। मैं चुप हो गई। मैं निभाना चाहती थी, घर बसाना चाहती थी। मैंने खुद को भूखा रखना शुरू किया। मेरी ननद हर दूसरे दिन आ जाती और अपने सारे कपड़े ले आती और मुझे कहती, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, जल्दी से तुम ये सारे कपड़े वॉश कर दो। एक दो मर्तबा समझी सच में इसकी तबीयत ख़राब है, मगर चंद दिन गुजरे थे कि वो तो रोज़ाना आ जाती और मुझे कहती, ये लो हांडी का सामान और मुझे हांडी बना कर दो। मेरी ननद का घर और हमारा घर इत्तेफाक से एक ही गली में था, बस चंद घरों का फासला था। मैं पहले इसकी हांडी बनाती, फिर अपने घर की हांडी बनाती और सारा दिन चारपाई पे बैठी रहती। वो सारा दिन चारपाई पर बैठी रहती और इसके दोनों बच्चे भी मुझे संभालने पड़ते। मैं सारा दिन घर के काम करती रहती। कभी कभार अम्मी से फ़ोन पर बात करती तो इनको बताती मैं बहुत खुश हूँ। तीन माह ऐसे ही गुजर गए। अब मुझसे इतना काम नहीं होता था। एक रात मैंने अपने शोहर को सब बताया कि तुम्हारी बहन ने मुझे नौकरानी बना लिया है। अपने घर की बात तो ठीक है, मगर मुझसे तुम्हारी बहन अपने घर के सारे कपड़े धुलवाती है, हांडी पकवाती है और तो और बच्चों के पैम्पर तक मुझसे तब्दील करवाती है और वो सारा दिन आराम करती है। मेरा शोहर मुझसे कहने लगा, अगर तुमने यहाँ रहना है तो ये सब बर्दाश्त करना पड़ेगा। मैं अपनी बहन को कोई तकलीफ़ नहीं दे सकता। मैं रो रो कर चुप हो गई, मगर इस जालिम को मुझ पर रहम न आया। एक तो मुझे खाना कम दिया जाता था, दूसरा मुझसे बहुत काम लिया जाता। मैं इस घर में नौकराने से बढ़कर और कुछ ना थी। एक रोज़ मुझे तेज़ बुखार हुआ, मुझसे हांडी बनाते हुए थोड़ा जल गई। बस फिर तो क़यामत आन पड़ी। मेरी ननद ने मुझे खूब बातें सुनाई। जल्दी से अपने भाई को काम से बुलवा लिया और कहा, तुम्हारी बीवी की वजह से आज मेरी बेइज्जती हुई। हांडी जलाने पर मेरी सास ने मुझे गाली दी। मेरे शोहर ने डंडे से मुझे बहुत मारा। मैं रो रो कर चिल्लाती रही, मगर इसको रहम न आया। ननंद कहने लगी, इसको तलाक दो, ये मेरा घर बर्बाद करना चाहती है। सास भी कहने लगी, ये मनहूस है, इसकी वजह से मेरी बेटी को गालियाँ सुनना पड़ी। मेरे शोहर ने मुझे बहुत मारा था, मगर मैंने अपने माँ बाप को ना बताया। चुप करके सब सहती रही। एक दिन मोहल्ले की एक औरत हमारे घर आई। मैं बर्तन वॉश कर रही थी।
मेरी हालत देखकर वो चीख उठी, मुझे कहने लगी, बेटी तुमको क्या हो गया है? मेरी हालत काबिल रहम थी। शोहर लापरवाह था, इसे कोई फिक्र ना थी। इस औरत ने मेरे माँ बाप से कहा, अपनी बेटी को बचा लो, वो लोग मार देंगे इसे। मेरे माँ बाप मुझे लेने आए, शोहर घर पर ना था। अम्मी ने मुझे देखा, अम्मी बेहोश हो गई। मेरा रंग पीला पड़ चुका था, जिस्म बेहद कमज़ोर हो चुका था, आंखों के गिर्द स्याह हल्के बन गए थे। सास मुझे गालियाँ देने लगी, तुमने अपने माँ बाप को बुलवा लिया, हमने अब तुम्हें रखना ही नहीं। अब्बू ने कहा, चलो बेटी मेरे साथ चलो। मैंने अब्बू से कहा, अब्बू आप लोग जाएं, मैं शोहर से पूछकर आपको फ़ोन करूँगी। अब्बू ने बहुत कहा, तुम हमारे साथ चलो। अम्मी ने भी बहुत समझाया, लेकिन मैंने कमरे में खुद को बंद कर लिया। अम्मी अब्बू सब वापस चले गए। रात को शोहर आया, सास और ननंद ने सब कुछ बताया कि इस कमीनी ने अपने घर वालों को बुलाया था, इनको हमारे बारे में पता नहीं क्या कुछ बताया। मुझे इस दिन भी बुखार था। मेरे शोहर ने मुझे गालियाँ दी, मुझे थप्पड़ मारे, कहने लगा, मैंने अब तुम्हें रखना ही नहीं, मुझे तलाक दे दी। मैंने इसके पाँव पकड़े, इसको अल्लाह के वास्ते दिए, जो कर सकती थी मैंने किया। मैंने इसे कहा, तुम मुझे एक वक्त का खाना ना देना, बस मुझे तलाक ना दो। इसने मुझे घर से बाहर निकाल दिया। तेज़ बुखार था, सर्दी बहुत ज़्यादा थी, धुंध पड़ी हुई थी, मुझे घर से बाहर निकाल दिया। मेरी सास ने मेरे कानों से बालियां उतार ली। मैं सारी रात सर्दी में पड़ी रही। सुबह मोहल्ले वालों ने मेरे घर फ़ोन किया, भाई आकर मुझे घर ले गया। तलाक हो चुकी थी। मैंने गुनाह भी कुछ नहीं किया था, फिर भी मुझे सज़ा मिली। ये कैसा माशरा है, औरत को तो बाप की जागीर समझ रखा है इन मर्दों ने। आते ही कलमा पढ़कर कबूल करते हैं, फिर जेब भर कर जुल्म करते हैं। मैं किससे पूछूं मेरा गुनाह क्या है, किससे इंसाफ मांगूं? मैं बहुत रोई थी। जो भी हमारे घर आता वो उल्टा मुझे ही बातें सुनाकर चला जाता कि तुम में बर्दाश्त नहीं, तुम्हें खामद की हर बात माननी चाहिए थी। मैं रो रो कर कहती, मैं हर बात तो मानती थी, मगर ज़ालिम मुआशरे को मुझ पर रहम न आया। एक साल ऐसे ही गुजर गया। मैं जब भी खुद को आईने में देखती तो मुझे लगता मैं जवानी में ही बुरी हो गई। मेरे माँ बाप मेरी वजह से बीमार रहने लगे। फिर मेरे लिए एक रिश्ता आया। चालीस साल उम्र थी इसकी। पहली बीवी गैस चूल्हा फटने से जलकर फौत हो गई थी। तीन बच्चे थे इसके। मेरे माँ बाप ने इससे कोई बात ना छुपाई। मेरी पहली शादी के बारे में सब बताया। इसने वादा किया शादी के बाद वो मेरा बहुत ख्याल रखेगा, कभी शिकायत का मौका नहीं देगा, बस मुझे इसके तीन बच्चों को सीने से लगाना होगा। मुख्तसर ये कि सब की रजामंदी से मेरा निकाह इसके साथ कर दिया गया। आज मेरी शादी को एक साल गुजर गया है। मेरा दूसरा शोहर बहुत अच्छा है। मैं इनके तीनों बच्चों को सगी माँ से भी ज़्यादा प्यार देती हूँ। घर में किसी चीज़ की कमी नहीं। मुझे नहीं याद कि उन्होंने कभी मुझे गाली भी दी हो।
बस इनमें एक खामी थी, वो काम के सिलसिले में अक्सर घर से बाहर रहते हैं। वो एक माह बाद घर आते हैं, फिर दो दिन बाद चले जाते हैं। मेरे सास ससुर फौत हो चुके हैं। मेरे शोहर के दो बड़े भाई हैं, वो भी दूसरे शहर में रहते हैं। वह बहुत बोर होती हूँ तो वो मुझे कहते हैं तुम अपने माँ बाप के घर चले जाया करो या इन्हें अपने घर बुला लिया करो। आज मैं अपने माँ बाप के घर आई। मेरे पहले शोहर ने आज किसी के हाथ पैगाम भेजा कि खुदा के लिए मुझे मुआफ़ कर देना, इनको अपने बहनोई के कत्ल के जुर्म में सज़ाए मौत हो चुकी है। पैगाम देने वाले ने बताया कि मेरी तलाक के बाद मेरी ननंद के घर में बहुत झगड़े होने लगे। मेरी ननंद को काम तो नहीं आता था, ना हांडी बनाना ना कपड़े धोना, इसी बात पे रोज़ाना झगड़ा होता था। एक दिन इसके शोहर ने इसे बहुत मारा। वो रोती हुई घर आई तो मेरे पहले शोहर अपनी बहन को रोता हुआ देखकर आपे से बाहर हो गए। फिर वही डंडा उठाया जिससे मुझे मारते थे और जाकर अपने बहनोई का सर फाड़ दिया, जिसकी वजह से इसकी मौत हो गई और मेरा पहला शोहर मौका पर ही पकड़ा गया। दस दिन बाद इन्हें सजाए मौत है। वो कहते हैं खुदा के लिए मुझे माफ़ कर दो, मुझे अपने किए की सज़ा मिल चुकी है। सब मर्दों को इतना कहना चाहती हूँ, माना तुम्हारी ज़िंदगी में आने वाली कोई फिल्म स्टार की तरह खूबसूरत नहीं होगी, तुमसे इसकी सोच नहीं मिलती होगी, लेकिन क्या तुम मर्द जब चाहे तलाक दे सकते हो, जब चाहे थप्पड़ मार सकते हो, गाली दे सकते हो? अफसोस इन माँ बाप पे जो सिर्फ पैसा देकर बेटी को कांटों पर फेंक देते हैं। इस माशरे को क्या कहना। मैं तो बर्बाद होकर बैठ गई, ना कोई गुनाह किया, ना बाज़ारों में जाकर नाची, ना जिस्म की नुमाइश की और ना कोई गुनाह किया। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो। मज़ीद इस तरह वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।